हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं RB Singh RB G tech channel में आपका स्वागत है। हमेशा की तरह आज फिर हम हाजिर हैं एक नए वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं premium make H3 500 gear box के बारे में, जो कि एक थ्री स्टेज का Helical Gearbox है और जिसका रेशियो है 95.7 अनुपात एक और हैंडलिंग है इसकी P2। इसलिए करना क्या है इस gearbox में, हमको इसकी हैंडलिंग जो है P2 से P1 बदलना है, यानी जो आउटपुट की शाफ्ट की लोकेशन है वो राइट हैंड से लेफ़्ट हैंड में करना है। और देखेंगे इस gearbox में किस किस नंबर की Bearings और ऑयल सील लगती हैं। इसी के साथ हम देखेंगे इसकी Name Plate detail के बारे में। तो पूरा वीडियो देखने के लिए वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहें। जैसा कि दोस्तों वीडियो में आप देख पा रहे हैं, इस gearbox की जो आउटपुट शाफ्ट है वो राइट हैंड में निकली हुई है, इसलिए इसको हमको लेफ़्ट हैंड में करना है। तो मेंटेनेंस टीम लग गई है gearbox को डिसमेंटल करने में, यानी gearbox का टॉप ऑफ कवर खोलना पड़ेगा। तो खोल रही है, तब तक ये gearbox का टॉप ऑफ कवर खोल रहे हैं, तब तक हम चलते हैं इसकी Name Plate पे एक नज़र डाल लेते हैं। दोस्तों जो सामने आप देख रहे हैं Name Plate, यही है इस gearbox की Name Plate, जिसमें सबसे ऊपर लिखा हुआ है सीरियल नंबर। सीरियल नंबर में लिखा हुआ है H G P two nine dash dash dash. इसमें एच का मतलब है हेलिकल से और जी का मतलब गियर से है। पी इसका इंडिकेट करता है मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, यानी ये पूना प्लांट में बना हुआ है। उसके आगे इसका सीरियल नंबर है। और दूसरे नंबर पे देखते हैं टाइप लिखा हुआ है। टाइप बेसिकली gearbox का मॉडल होता है। टाइप में लिखा हुआ है एच, एच का मतलब इसमें हेलिकल गियर्स लगे हुए हैं। और थ्री का मतलब थ्री स्टेज में पावर ट्रांसमिट हो रही है, जो कि आगे हम देखेंगे। और 500 इसका साइज है, यानी centre distance between output shaft and nearest shaft, जो कि 500 एम एम है। और इसके आगे बढ़ते हैं तो रेशियो लिखा हुआ है। रेशियो इसका लिखा हुआ है जो वो है 95.7 अनुपात एक, यानी gearbox की जो इनपुट शाफ्ट है, यानी जो मोटर से ड्राइव होगी वो शाफ्ट जब 95.7 राउंड लगाएगी तब जाकर के इसकी आउटपुट शाफ्ट एक चक्कर लगाएगी। और उसके आगे लिखा हुआ है P2। P का मतलब होता है पोजीशन आउटपुट शाफ्ट की। अगर P2 है तो इसका मतलब हमारी आउटपुट शाफ्ट राइट हैंड में निकल रही है। अगर इसकी जगह पे P1 लिखा होता तो इसकी आउटपुट शाफ्ट जो है लेफ़्ट हैंड में निकलती। और आउटपुट शाफ्ट की पोजीशन देखने के लिए हमको खड़े होना पड़ता है gearbox के फ्रंट में, यानी जिस साइड में हमारी इनपुट शाफ्ट होती है उधर खड़े होंगे और gearbox की तरफ मुंह करेंगे। और अब देखेंगे हमारी आउटपुट शाफ्ट अगर लेफ़्ट में निकल रही है तो P1 है, अगर राइट में निकल रही है तो gearbox की हैंडिंग P2 है।
और ये gearbox कस्टमर को रॉन्गली सप्लाई हो गया था, यानी इसकी हैंडिंग जो है अभी प्रेजेंट में P2 है, इसको हमको P1 करना है। तो अभी इसी gearbox में आगे देखेंगे किस तरीके से इसकी हैंडिंग चेंज करते हैं। और Name Plate में आगे बढ़ते हैं तो लिखा हुआ है ऑयल ग्रेड। इस gearbox में जो ऑयल पड़ता है वो 320 ग्रेड का पड़ता है और ऑयल की क्वांटिटी रहती है 415 लीटर्स। और आगे लिखा हुआ है मैन्युफैक्चरिंग ईयर, यानी अक्टूबर 2022 का बना हुआ है। और उसमें इनपुट आरपीएम लिखा हुआ है 1500, यानी इस gearbox पे जो मोटर लगेगी वो 1500 आरपीएम की लगेगी। आगे देखेंगे तो इसका वेट लिखा हुआ है केजी में, तो इस gearbox का जो वेट है 3780 केजी है। तो दोस्तों मेंटेनेंस टीम ने gearbox का टॉप हाफ कवर खोल लिया है और इसके इंटरनल्स बाहर निकाल दिए हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। आउटपुट शाफ्ट अभी हमारी gearbox में ही है, इसको यहीं पे उठा करके पलट देंगे, यानी जो राइट हैंड में शाफ्ट निकली है उसको लेफ्ट हैंड में कर देंगे। इसके बाद सारे इंटरनल्स आउटपुट शाफ्ट के अकॉर्डिंग रख दिए जाएंगे और इस gearbox की हैंडिंग P2 से P1 हो जाएगी। जैसा कि हमने बताया था ये थ्री स्टेज का gearbox है, ये है फर्स्ट स्टेज और ये है हमारी सेकंड स्टेज और ये है हमारी थर्ड स्टेज। थ्री स्टेज का मतलब इस gearbox में जो पावर ट्रांसमिट होती है वो तीन स्टेजों में होती है। तो दोस्तों इस gearbox में तीन जगह पे पावर ट्रांसमिट होने के बाद में जो हमको फाइनल रेशियो मिलता है वो मिलता है 95.7 अनुपात एक। जो सामने देख रहे हैं ये है इनपुट शाफ्ट और ये है सेकेंड रिडक्शन पिनियन शाफ्ट और ये है हमारी फाइनल रिडक्शन पिनियन शाफ्ट और उसके बाद में ये है हमारी आउटपुट शाफ्ट।
gearbox की लोअर केसिंग में सारे इंटरनल रखने के बाद हम इसकी सारी प्लेटें लगा देते हैं। जो साइड में कवर प्लेट लगी है इन्हीं को ऑयल कैचर बोला जाता है। इनको लगा करके टाइट कर लेते हैं। उसके बाद gearbox को घुमा के देख लेते हैं कि कहीं पे कोई दिक्कत तो नहीं है। वैसे gearbox स्मूथ घूम रहा है, कोई दिक्कत नहीं लग रही है। अगर कोई दिक्कत लगती तो हमको इसका बैकलेस और एक्सेल फ्लोट चेक करना पड़ता। अगर एक्सेल फ्लोट में कोई इशू लगता तो उसको एडजस्टमेंट करना पड़ता रिकमेंडेड लिमिट के अकॉर्डिंग। किसी भी gearbox में अगर हम इसकी हैंडलिंग चेंज करते हैं या गियर या पिनियन में से कोई एक भी रिप्लेसमेंट करते हैं, उस समय गियर मैचिंग चेक करना होता है। गियर मैचिंग के लिए हम क्या करते हैं, एक पेयर में से किसी पिनियन या व्हील के ऊपर में ब्लू लगाएंगे और उसका प्रिंट हम दूसरे पे देख लेंगे। चलते हैं तीनों स्टेजों के व्हील पे हम ब्लू लगाते हैं और उसका प्रिंट हम इसकी पिनियन पे देखते हैं। जैसा कि हम देख पा रहे हैं सारे गियर्स की पिनियन के ऊपर में पूरा प्रॉपर ब्लू मैचिंग का प्रिंट आ गया है, जो कि अप्रॉक्सीमेट 90% के अराउंड में आ रहा है। और ये टीथ कॉन्टैक्ट बहुत ही अच्छा आया हुआ है। अगर ये कॉन्टैक्ट हमारा 70% से कम आता है तो gearbox की प्रॉपर लाइफ नहीं मिलेगी। टीथ कॉन्टैक्ट एरिया कम होने के कारण गियर जो है जल्दी वेयर एंड टेयर हो जाते हैं। टीथ कॉन्टैक्ट चेक करने के लिए जो हमने पेस्ट यूज किया है ये है ऑयल कलर पीसीएन ब्लू।
जो कि मार्केट में इजी अवेलेबल हो जाता है। ब्लू मैचिंग चेक करने के बाद हमारा gearbox ऑलमोस्ट रेडी है। अब इसको हम टॉप कवर लगाने से पहले इसके इंटरनल्स पे ऑयल डाल देंगे और ऑयल डालने के बाद में Bearings और गियर में ऑयल डालने के बाद इसको आठ दस चक्कर राउंड कर देंगे ताकि प्रॉपर हर जगह पे ऑयल पहुंच जाए। ऑयल डालने से क्या होता है कि अगर gearbox हमने यूज़ नहीं किया और कुछ समय के लिए रखना पड़ा तो इसमें रस्ट नहीं लगता है, जैसा कि ऑयल पड़ चुका है। अब चलते हैं, देख लेते हैं इसके Bearings और ऑयल सील डिटेल के बारे में। तो दोस्तों premium make H3 500 gearbox के जो इनपुट शाफ्ट पे Bearing लगता है वो लगता है बत्तीस तीन सौ उन्नीस, जिसकी क्वांटिटी दो रहती है। ये दोनों Bearing टेपर रोलर Bearing हैं। और इसकी सेकंड रिडक्शन पिनियन शाफ्ट पे जो Bearing लगता है वो लगता है बत्तीस तीन सौ चौबीस, ये भी टेपर रोलर Bearing है, इसकी भी क्वांटिटी दो रहती है। और इसकी फाइनल रिडक्शन पिनियन शाफ्ट पे जो Bearing लगता है वो लगता है बाईस तीन सौ तीस, ये स्पेयर का रोलर Bearing है और इसकी क्वांटिटी दो रहती है। और इस gearbox के आउटपुट शाफ्ट पे जो Bearing लगता है वो तेईस जीरो अड़तालीस नंबर का Bearing रहता है और इसकी भी क्वांटिटी दो रहती है। ये भी Bearing स्पेयर का रोलर Bearing है। और स्पेयर का रोलर Bearing का जो क्लियरेंस रहता है वो सी थ्री क्लियरेंस रहता है। और अब चलते हैं ऑयल सील देख लेते हैं। इसके इनपुट शाफ्ट पे जो ऑयल सील लगता है वो लगता है पंचानबे इंटू एक सौ बीस इंटू बारह एम एम, क्वान्टिटी एक रहती है। और जो इसके आउटपुट शाफ्ट पे ऑयल सील लगती है वो लगती है दो सौ तीस इंटू दो सौ साठ इंटू पंद्रह एम एम, इसकी भी क्वांटिटी एक रहती है। तो दोस्तों सारे इंटरनल रखने के बाद हमने एनाबॉन्ड यूज़ किया था गैसकेट मेकिंग के लिए और उसके बाद में टॉप ऑफ कवर रख दिया गया है और सारी इसकी साइड प्लेटें टाइट हो गई हैं। और इसी के साथ इस gearbox की असेंबली का कार्य भी समाप्त हो चुका है और gearbox बिल्कुल स्मूथली घूम रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये gearbox रेडी है और इसकी हैंडलिंग पहले P2 थी, अब P1 हो गई है। तो दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पे विराम देते हैं, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबा दें ताकि हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके अवश्य बताएँ। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद।